हेलो दोस्तों, INC24 News को सब्सक्राइब करें और गंटी के बटन को दबा कर हमारी न्यूस सबसे पहले प्राप्त करें इंदोर से पहली बाद शुरू होने जा रही इंटरनेशनल फ्लाइट को लेकर एर इंडिया नई तरह की रणनीती बना रहा है मुंबई और दिल्ली से जाने वाले आसपास के राज्यों के रात्रियों को इंदोर से ही दुबई ले जाने की योजना है इंदोर दुबई के बीच पहली फ्लाइट 15 जुलाई से शुरू होगी फ्लाइट को सफल बनाने के लिए एर इंडिया इसका प्रमोशन नागपूर, राइपूर और गोवा में करेगी वहां से यात्री सीधे इंदोर आएंगे जाएंगे सीधी फ्लाइट सुरू होने से इंदोर के यात्रियों का करीब 4 घंटे का समय बचेगा यही नहीं अंतराश्टी फ्लाइट में ले जाने वाले 30 किलो लगेज को लेकर भी यात्रियों को सीधा फायदा मिलेगा वही इंदोर आकर देर राथ दिल्ली के लिए रवाना होने से दिल्ली इंदोर की कनेक्टिविटी भड़ेगी और यात्रियों को कम किराये में दिल्ली का हवाई सफर मिलेगा अभी हमारे पास वाटसाप के एर इंडिया स्टेशन मैनेजर से मुझे शिडूल प्राप्त हुआ है और वो लिखित रूपे कल देंगे ऐसे बताया जो शिडूल मुझे प्राप्त हुआ मैं पढ़ देती उसको पंड़ा जुलाई से यह शिडूल 23 अक्तोबर तक जो है इन्होंने शिडूल दिया है जो समर शिडूल के अंतरगत है जिसमें जो है यह एर इंडिया 903 करके यह हफ्ते में जो है इस फिडूल के अनुसार जो है दो दिन फ्रिक्वेंसी दिखा रहे है यह जाएगी जो है आपका इंदोर से दुबाई आपका यहां से दिपार्चार होगा चार बच के चालिस मिनिट पे वहां पहुंचने का बहुत अच्छा अनुकुल टाइम है शाम की साथ बच के दस मिन पे चार गन तका जर्णी टाइम और इहां आने से पहले वह दिली से इंदोर आएगी तो दिली से डिपार्चार दर्शार है आपका दुपैर दो बच के पंदा मिनिट पे और इधर अगले दिन जो है एर इंडिया 904 करके यह जो है जाने वाली है आपका फॉम दुबाइ टु इंदोर दुबाइ डिपार्चाल नाइटीन फिफ्टी फाइव इंदोर अर्राइवल टाइमिंगी लोग दे रहे रात की सारे बारा बजे तीन गंटा पांच मिनिट का है और ए दिल्ली में अगले दिन काम है उसके लिए एक ऑप्शन हो जाए और एक अच्छी बात है कि आपको यहां डेस्ट लेना है तो मेरे पास लिपिंग जोन री है विए तो स्लिपिंग जोन के उपियोग करके आराम से अब डेस्ट से निकल जाओ और तीन दिन ये आपका फ्ला लगभगगज दुबाइ का रहे 1535 थूर अचींग जाओ लगभगगज वाट लगभगज ये ताइमिंग से वरी गूद अचीतरूप से इंदोर को एक सुमेदा प्रावथ होगी दोमेस्टी पे बी अंतरास्टे पे और समय भीवड अनुकूल है जो समय इनोने शिडूल म दिया तो बहुत लब देख है